आयर्वीद समाधान में आपका स्वागत है दोस्तो आप लोग हमारा चैनल आज ही सब्सक्राइब कीजी लाइक कीजी और शेयर कीजी दोस्तो हमारे जो नुस्के हैं वैद्धियों की राय के मताविक होते हैं घरे लो नुस्के होते हैं इसलिए आप लोग चैनल को आज और दोस्तों साइनस एक स्वास्त समस्या है जिसे पूरी तरह से ठीक नहीं किया जा सकता हाला कि आप कुछ एतियाती उपाय लेने और घर पर सही उपचार करने के द्वारा इसके लक्षणों से राहत पा सकते हैं या साइनस के इलाज के लिए कुछ प्रभावी घरेलू उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं नमर एक प्याज और लेसुन की तरह तीखे खादेपदार जो होते हैं वो साइनस के इलाज के लिए बहुत फायदे मंद होते हैं आप इन खादेपदारतों की एक छोड़ टीसी राशी लेने के द्वारा शुरू कर सकते हैं यानि की कम-कम मात्रा में इनको शुरुआत में आप शुरू कर सकते हैं और धीरे धीरे फेरेने बढ़ा सकते हैं आप अपने नियमित भूजन में इन खाद्य पदारतों को शामिल करें आप देखें कि कितना फाइदा आपको मिलने लगता है नमर दू गाजर के रस में महान चिकतसा गुणों को शामिल किया जाता है जो साइनस के लाज के लिए बहुत फाइदे मंद हैं आप एक गाजर का रस अलग से या चुकंदर खीरे या पालक के रस के साथ आप ले सकते हैं ये साइनस के लक्षणों के उपचार में मदद करेगा शौस समंदी समस्याओं से आराम पाने के लिए थोड़ा काला जीरे के बीज लें और फिर उनेंए एक पतले कपड़े में बांग लें तोरंत रहात पाने के लिए इसका उप्योग सांस लेने के लिए करें नमर चार गरम पानी में यूकलिप्टस तेल के पाइन की कुछ भूने मिला लें और साइनस के लक्षरों से रहत पाने के लिए आप इसकी भाप ले सकते हैं नमर पाँच अपनी नाक और आख के चारों और नाक की रनिंग को रोकने के लिए जैतून का तेल लगाएं ये आपके नाक की रुकावट को साफ करने में मदद करेगा दूस्तो आईर्विद समाधान जीवन जीने की एक पद्दती है जिसमें बताएगे इनसके वैद्द्यों की राय के मताबिक होते हैं जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेयर कीजिए आईरविद समाधान क्योंकि आईरविद समाधान है हर रूख का निदान